तो आ चुके Exercise 3.1 के क्वेश्चन सिक्स में। क्या बोला हमें? If in two circles, ठीक है, मतलब हमें दो सर्कल बनाने हैं। पहले अभी पहले पूरा पढ़ लेते हैं। Arcs of the same length, दोनों की आर्क जो है वो सेम लेंथ की है, तो हम कुछ मान लेंगे। Subtended angle 60 degree and 75 degree. पहला वाला जो सर्कल है वो 60 डिग्री बना रहा है, दूसरा वाला जो सर्कल है वो 75 डिग्री बना रहा है at the centre. Find the ratio of their radii, दोनों के रेडियाई की हमें रेशियो निकालने हैं। रेडियाई मतलब रेडियस होता है। तो ये दो मैंने सर्कल बना लिए, इसकी हमें लेंथ ऑफ आर्क और इसकी लेंथ ऑफ आर्क हमें सेम बोली है, तो मैं कुछ एल मान लेता हूँ दोनों की सेम, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो लेंथ ऑफ आर्क है मैंने एल ले ली, यहाँ से यहाँ तक इसकी मैंने वापस एल ले ली। हमें क्या बोला, पहले वाला तो मैंने इसको मिला दिया, 60 डिग्री एंगल बना रहा है, दूसरा वाला 75 डिग्री एंगल बना रहा है, तो मैंने इसको 75 बना दिया। तो सबसे पहले इसकी हम रेडियस निकाल लेते हैं, फिर इसकी रेडियस निकाल लेंगे, दोनों को अपॉन में कर देंगे, ठीक है। तो वो रेडियस कैसे निकलेगी, theta is equals to L by R से, इधर भी कैसे निकलेगी, theta is equals to L by R. जबकि दो थीटा है तो मैंने थीटा वन ले लिया इसको, इसको थीटा टू ले लिया। एल तो हमारी हमने मानी है तो एल रहने दो, आर इसको रेडियस वन मान लिया, आर इसको रेडियस टू ले लिया। तो सबसे पहले हमें रेडियस निकालनी है इसकी, तो आर वन को ऊपर भेजो और थीटा वन को नीचे भेजो। R one is equals to L by theta one, इसको भी यही करेंगे, R two is equals to L by theta two. तो अब इस फॉर्मूले में मुझे पता है थीटा दे रखा है 60 डिग्री, पर मुझे तो पता है रेडियन में होता है, थीटा ऑलवेज इन रेडियन। तो मैंने 60 डिग्री को कन्वर्ट करा रेडियन में, तो रेडियन में अगर किसी डिग्री को कन्वर्ट करना है तो उसे पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो ये आ गया हमारा पाई बाय थ्री रेडियन, ठीक है, मल्टीप्लाई करके देख लेना, पाई बाय थ्री रेडियन आ गया। तो इस थीटा की जगह पे मैं पाई बाय थ्री रेडियन डाल देता हूँ, R one is equals to L by pi by three, ये हो गया हमारा आर वन आ चुका है। अब थीटा टू देखते हैं, थीटा टू हमें 75 दिया हुआ है, तो 75 into pi by one eighty, ठीक है। तो ये कटा 25, ये कटा 60 और ये कटा फाइव फाइव ज़ा और ये कटा ट्वेल्व आर, तो मतलब क्या आ गया फाइव पाई बाय ट्वेल्व आ गया। तो ये मैंने इधर पुट कर दिया, R two is equals to L by five pi by twelve. अब मुझे दोनों का रेशियो निकालना है, आर वन अपॉन में are to करना है, ठीक है, दोनों का रेडियस का ratio R one is upon R two. R one क्या है, L by pi by three, ठीक है, ये मेन लाइन है, अपॉन ये रही मेन लाइन, वो उस ऊपर वाले की मेन लाइन है, ये बीच वाले की मेन लाइन है, और नीचे क्या है एल अपॉन ये नीचे वाले की मेन लाइन फाइव पाई बाय ट्वेल्व, ठीक है। तो हम लोग इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, मतलब एल थ्री को ऊपर ले जाते हैं, तो ये क्या हो गया थ्री एल बाय पाई, ये मेन लाइन, इसको 12 को ऊपर ले जाते हैं, ट्वेल्व एल बाय फाइव का पाई, ठीक है। अब पूरे के पूरे ऊपर को नीचे ले आते हैं, मतलब थ्री एल बाय पाई को यहीं रहने दो, इस दोनों को उल्टा कर दो, इनटू में फाइव पाई ऊपर चला जाएगा, अपॉन में क्या आ जाएगा, ट्वेल्व एल आ जाएगा। पाई से पाई कटा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, एल से एल कटा, क्या बचा फाइव बाय फोर। हमने क्या करा था R one upon R two, और ये क्या आया फाइव बाय फोर, मतलब आर वन क्या आ गया फाइव, are to क्या आ गया फोर। तो हमें रेशो निकालना था R one ratio R two, R one क्या है फाइव, रेशो आर टू क्या है फोर। तो ये हमारा मेन आंसर आ चुका है। इतना सही था। Exercise 3.1 का क्वेश्चन 6 भी कंप्लीट हो चुका है।